Dear students, welcome to the STP Computer Education. Students, आज की इस वीडियो में हमें JavaScript का चैप्टर नंबर सेवन variable चैप्टर को कंटेन करना है। स्टूडेंट्स, आज का जो चैप्टर variables है, ये variable चैप्टर किसी भी programming language के अंदर बहुत ही इम्पोर्टेंट माना जाता है। सो इस चैप्टर को आप बड़े ही ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। ओके, सो जो variable है प्रोग्रामिंग में सबसे इम्पोर्टेंट क्यों माना जाता है, पहले हम इसके बारे में जानते हैं। ठीक है, सो सबसे पहले देखिए जो variable है आपका प्रोग्रामिंग में इसलिए इम्पोर्टेंट माना जाता है क्योंकि variable के माध्यम से आप किसी भी डेटा को मेमोरी में स्टोर कर सकते हो। ठीक है, अभी आपने क्या जाना, variable से हम क्या करते हैं, variable के माध्यम से हम किसी भी डेटा को कहाँ स्टोर करते हैं, मेमोरी में स्टोर करने का काम करते हैं। ठीक है, सो variable का क्या यूज़ होता है, variable का यूज़ ये होता है कि जो डेटा है उस डेटा को स्टोर करने का काम कौन करता है, variable. और कहाँ स्टोर करता है variable, मेमोरी में स्टोर करता है। ठीक है, किसको स्टोर करता है, डेटा को। ठीक है, जो तो एक बार जो सुनिए ध्यान से, variable का क्या यूज़ होता है, जो हमारा डेटा होता है उसको स्टोर करता है मेमोरी में। variable का इतना ही वर्क होता है। ये जो छोटा सा वर्क है ना variable का, ये बहुत ही बड़ा वर्क एक तरीके से हमारे प्रोग्रामिंग में साबित होता है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, जो variable है क्या है, एक माध्यम है। variable क्या है, एक माध्यम है जिसके माध्यम से हम अपने डेटा को मेमोरी में स्टोर कर सकते हैं। अब इस बात को मैं देखिए काफ़ी टाइम्स बार बार रिपीट करके क्यों कह रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ ताकि आप इस बात को अच्छे से समझ सके कि जो डेटा है वो variable में स्टोर नहीं होता, वो कहाँ स्टोर होता है, मेमोरी में। किसके माध्यम से, variable के माध्यम से। अब variable ऐसा क्यों करता है, मीन्स हमारे डेटा को मेमोरी में क्यों स्टोर करता है और हमें मेमोरी में डेटा स्टोर करने की क्या ज़रूरत है। ठीक है, तो इसके बारे में जानते हैं। तो हम अपने डेटा को मेमोरी में इसलिए स्टोर करते हैं क्योंकि जब तक मेमोरी के अंदर हम अब डेटा को स्टोर करके रखेंगे ना, तब तक हम उस मेमोरी सॉरी उस वेरिए उस डेटा के ऊपर बहुत ही अच्छे से हम काम कर पाएंगे। ठीक है, काफ़ी सारा, जैसे कि देखो यहाँ पे क्या लिखा है, Variable एक माध्यम है जिसकी मदद से हम मेमोरी में स्टोर किए गए डेटा पे काम कर सकते हैं। मीन्स अगर आपका डेटा मेमोरी में स्टोर है, ठीक है, तो क्या होगा, हम उस स्टोर्ड डेटा से काफ़ी बड़ी बड़ी फंक्शनैलिटी को बना पाएंगे अपनी वेबसाइट में या फिर अपनी एप्लीकेशन में। अगर आपका डेटा आपकी मेमोरी में स्टोर नहीं रहता है तो हम बहुत बड़ी फंक्शनैलिटी और फीचर्स को डेवलप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सो अगर आप चाहते हो कि आप भी बहुत बड़ी बड़ी फीचर्स और फंक्शनैलिटी को बनाओ तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने डेटा को मेमोरी में स्टोर करवाना होगा, ठीक है। सो जो आपका डेटा है वो मेमोरी में स्टोर करवाने के लिए आपको variable का यूज़ करना होगा, ठीक है। अब variable का यूज़ होता कैसे है, variable बनता कैसे है, ज़रा वो देखिए। <clears throat> जैसे कि आपने सुना होगा अपने मैथ्स के चैप्टर्स के अंदर आप variable बनाते थे और उसमें वैल्यू असाइन करते थे, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे भी है, आप यहाँ पे भी variable और कॉन्स्ट का ही जो लॉजिक है वो अप्लाई हुआ है। तो वो देखिए, जैसे कि यहाँ देखो, यहाँ क्या लिखा है, x असाइन एट, ठीक है। क्या लिखा है, x assign eight means x के अंदर एट वैल्यू आ चुकी होगी, ठीक है। मीन्स हमने क्या किया है, x में एट को डाल दिया गया है, ठीक है। तो ये जो x है आपका क्या है, variable है, और ये एट क्या है, वैल्यू है, या फिर आप इसे कांस्टेंट भी बोल सकते हो, ठीक है। और जो ये बीच में आप देख रहे हैं ना इक्वल टू का साइन, इसे हम प्रोग्रामिंग के शब्दों में इक्वल टू ना कह के असाइनमेंट ऑपरेटर बोलते हैं या फिर असाइन बोलते हैं, असाइन ऑपरेटर, ठीक है। तो कभी भी आप पढ़ो इसको तो आप ऐसे पढ़ोगे, x में एट स्टोर है, ठीक है। क्या है, x में एट स्टोर है, ठीक है। सो आप कैसे पहचानोगे कि कौन सा variable है और कौन सा कांस्टेंट है? तो देखो, जो असाइनमेंट ऑपरेटर है इसके जो लेफ्ट साइड में है, बाएं साइड में, वो क्या होगा आपका variable होगा, और जो इस असाइनमेंट ऑपरेटर की दाहिने साइड है वो इसका वेरी वैल्यू होगा, ठीक है, कांस्टेंट होगा। आप इसे कांस्टेंट बोलोगे और इस साइड वाले को variable बनो बोलोगे, ठीक है। अब इसका यूज़ क्यों करते हैं जरा वो भी देख लेते हैं प्रैक्टिकली, ठीक है। तो आई थिंक आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि variable क्या है और इसका इस्तेमाल हम क्यों करते हैं, डेटा को स्टोर करने के लिए करते हैं मेमोरी में, ठीक है। मेमोरी में स्टोर करने के लिए डेटा का, इसका variable का यूज़ करते हैं, ठीक है। इतना समझ में आ गया आपको। अब जो इसका प्रैक्टिकल सेशन हम अचीव करेंगे। तो जो यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने क्या किया है, स्क्रिप्ट के अंदर मैंने एक variable बनाया ऐसे, x में मैंने क्या किया, एट को असाइन किया और इसे टर्मिनेट कर देता हूँ। तो क्या जो ये x है, ये x अभी variable है? अभी ये x variable नहीं बना। क्यों नहीं बना? अगर मैं इस कोड को अभी रन करता हूँ तो क्या होगा, जो इंटरप्रेटर है वो इस x को नहीं समझ पाएगा। तो इस x को इंटरप्रेटर को समझाने के लिए हमें क्या करना होगा, कीवर्ड्स का यूज़ करना होगा। याद होगा आपको, जब हम फंक्शन बनाते हैं तो फंक्शन कीवर्ड का यूज़ करते हैं फंक्शन के नेम से पहले, ताकि इंटरप्रेटर को ये पता चल सके जो ये नेम है ये एक फंक्शन है, ठीक है। उसी तरह से हम यहाँ पे वेर कीवर्ड का यूज़ करेंगे, जिससे कि यह साबित हो सके कि जो ये x है ये एक तरीके का variable है, ये कोई ऑर्डिनरी टेक्स्ट नहीं है, ठीक है। सो अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, यहाँ पे कीवर्ड ने क्या किया, इस x का मतलब इंटरप्रेटर को समझा दिया कि जो ये x है ये एक variable है और इसके माध्यम से हम क्या करेंगे, इस 8 को स्टोर कर देंगे रैम में, मीन्स मेमोरी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, आपका जो x है, x के अंदर क्या आ गया, x के अंदर देखो हमने असाइन कर दिया 8 को, ठीक है। अब अगर मैं इस x को नीचे विंडो डॉट अलर्ट के अंदर असाइन कर दूं, जैसे कि यहाँ देखिए विंडो डॉट अलर्ट के अंदर अगर मैं x को ऐसे पास कर दूं तो देखो जो प्रिंट आउट होगा वो क्या प्रिंट आउट होगा, 8 प्रिंट होगा। क्यों 8 प्रिंट होगा? क्योंकि x के अंदर क्या आया है, 8 आया है, ठीक है। सो यहाँ पे जो हमने x डिफाइन किया है, आप इसको सिंगल कोट से ऐसे लॉक नहीं करोगे। अगर आप इस x को ऐसे सिंगल कोट से लॉक करोगे तो ये एक तरीके का कैरेक्टर मान लिया जाएगा और सिंपल से x ही प्रिंट हो जाएगा। देखिए जैसे कि अगर मैं अभी इसे रिलोड करता हूँ और यहाँ पे आता हूँ और लोड करता हूँ तो देखो अभी क्या प्रिंट हो रहा है, यहाँ पे x प्रिंट हो रहा है, ठीक है। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ, जो x के अंदर वैल्यू है वो प्रिंट हो, तो आप इसे सिंगल कोट से लॉक नहीं करोगे और क्या होगा, ये जो x के अंदर की जो भी वैल्यू होगी जो हमने यहाँ असाइन करी है वही वैल्यू यहाँ पे आपकी प्रिंट हो जाएगी। देखो मैंने सेव किया और यहाँ पे मैं इसे रन करता हूँ तो देखो यहाँ पे क्या आया, 8 आ गया। कैसे 8 आया? क्योंकि हमने क्या किया था, इस x के अंदर 8 को असाइन कर दिया था। अभी जैसे मैंने आपको बताया variable का क्या यूज़ होता है, variable का यूज़ हम क्यों करते हैं, variable का यूज़ हम इसलिए करते हैं ताकि हम variable के माध्यम से मेमोरी में डेटा स्टोर कर सकें, मेमोरी में डेटा स्टोर कर सकें। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, यहाँ देखो, आपको मैंने याद होगा बताया था रैम के अंदर क्या होता है, कई सारे मेमोरी ब्लॉक्स होते हैं और इसके अंदर जैसे एक बार डेटा आया और लोड हो जाता है और एग्जीक्यूट हो जाता है तो ये मेमोरी ब्लॉक खाली हो जाता है। तो यहाँ देखो, जो ये आपका x है कहाँ पे एग्जीक्यूट कर रहा है, जो ये आपका x है वो यहाँ पे एग्जीक्यूट कर रहा है, ना कि यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका variable का एक तरीके से क्रिएट हो रहा है अभी आपका variable, ठीक है। जैसे कि यहाँ देखो जो variable है आपका x, ये यहाँ पे क्रिएट हुआ और एग्जीक्यूट कहाँ हुआ, यहाँ पे एग्जीक्यूट हुआ। तो सबसे पहले होगा क्या आपका, ज़रा वो देखिए, सबसे पहले जो आपका ये variable x है, ये x स्टोर हो जाएगा कहाँ पे, इस वाले मेमोरी ब्लॉक में। जैसे मैंने यहाँ पे ऐसे 8 को स्टोर कर दिया। अब जो एक बात और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे जो मेमोरी ब्लॉक्स हैं, अब किस मेमोरी ब्लॉक में आपका डेटा स्टोर हो रहा है वो इतनी आसानी से पता नहीं चलता है, वो काफ़ी मुश्किल होता है पता करना कि किस मेमोरी ब्लॉक में आपका डेटा स्टोर है, ठीक है। लेकिन हम वो आगे सीखेंगे कैसे निकालना है, कैसे पता करना है। लेकिन अभी जरा देखिए यहाँ पे, जैसे कि मान लो इस 8 के अंदर, सॉरी इस मेमोरी ब्लॉक में आपका 8 स्टोर हुआ, ठीक है। और जो ये विंडो डॉट अलर्ट है, ये जो दूसरी स्टेटमेंट है, ये कहाँ स्टोर हुई, यहाँ पे स्टोर हुई, ठीक है। जैसे मैंने जैसे w डॉट ए डाल देता हूँ, विंडो डॉट अलर्ट, ठीक है। सो विंडो डॉट अलर्ट किस में स्टोर हुआ, इसमें अलर्ट, इसमें स्टोर हो गया, ठीक है। तो अब जरा ध्यान से देखिएगा, जब आपका variable इस मेमोरी ब्लॉक में इंसर्ट होगा, मीन्स इसके अंदर स्टोर होगा, तो इस मेमोरी ब्लॉक का जो नाम होगा ना, वो नाम इसका चेंज हो जाएगा किसमें, एक्स में, ठीक है। मीन्स क्या हो जाएगा, इस मेमोरी ब्लॉक का जो नाम है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एक्स में आपका कन्वर्ट हो जाएगा। फिर क्या होगा कि जब यहाँ से विंडो डॉट अलर्ट के अंदर अगर आप एक्स को ऐसे पास करते हो तो ये मेमोरी ब्लॉक देखेगा कि ये तो एक्स मेमोरी ब्लॉक को ही प्रिंट करना चाहता है। तो क्या होगा, जो एक्स वाला जो मेमोरी ब्लॉक है, इस ब्लॉक का जो भी वैल्यू होगा वो इसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा और एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। मीन्स एग्जीक्यूट क्या मतलब, आउटपुट, आपको आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे आपको आउटपुट नहीं मिल रहा है, आउटपुट कहाँ मिल रहा है, इस वाले मेमोरी ब्लॉक से आपको आउटपुट मिल रहा है। मीन्स आपने क्या किया, देखो डेटा को यहाँ पे स्टोर किया और डेटा को देखो किस तरह से आपने दूसरे मेमोरी ब्लॉक में यूज़ किया, ठीक है। तो इसी को कहते हैं कि आप मेमोरी, अपने मेमोरी में डेटा को इंसर्ट करके, मीन्स स्टोर करके आप उस डेटा पे काम कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने तो सिर्फ अभी एक ही काम किया, छोटा सा बहुत काम किया है कि हमने क्या किया, छोटे से इस मेमोरी ब्लॉक के अंदर अपने 8 को स्टोर किया और इस 8 को दूसरे मेमोरी ब्लॉक में कॉल करवा के इसका आउटपुट निकाल लिया। कॉल कैसे करवाया, मीन्स मतलब हमने इसकी जो वैल्यू है ना, ये x, x क्या है, इस मेमोरी ब्लॉक का नाम बन गया है। तो हमने क्या किया, इस मेमोरी ब्लॉक को यहाँ पे असाइन कर दिया, तो इसका जो भी डेटा होगा वो भी यहाँ पे आ जाएगा। आपको याद होगा जैसे कि आप मैथमेटिक्स में करते थे कि अगर आप x में 8 वैल्यू असाइन कर देते थे तो ये बाद में अगर इस x को कहीं पे भी लिखोगे तो वो x क्या कहलाएगा, 8 ही कहलाया जाएगा। ठीक है, जो भी आप वैल्यू इस x में असाइन करोगे तो वो x की जो वैल्यू बनेगी वही बनेगी जो आपने पहले उसमें असाइन करी है। तो वही चीज़ यहाँ पे भी है इस variable के कॉन्सेप्ट में भी। ठीक है, चाहे आप अगर x की जगह y भी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, जो भी आपका दिल करे। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे अगर y में देखो स्टोर करता हूँ और अगर सेव करूँ, अलर्ट करता हूँ x को, तो देखो क्या होगा, एरर हो जाएगा। यहाँ पे देखो कुछ भी आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा देखने को। ठीक है, सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ x की जगह y प्रिंट कर देता हूँ। ठीक है, y लिखने का मतलब क्या लिखा मैंने यहाँ पे, 8 को लिख दिया। ठीक है, सो आई थिंक आपको समझ में भी आ गया होगा कि जो ये स्टेटमेंट है कैसे वर्क कर रही होगी। सबसे पहले आपकी ये स्टेटमेंट चेक होके आपके रैम में लोड हो रही होगी, देन उसके बाद दूसरी स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे लोड होकर के एग्जीक्यूट हो रही होगी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तो क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका variable का डेफिनेशन हो रहा है, variable डिक्लेरेशन हो रहा है। ठीक है, देखो जहाँ पे आप variable को बनाते हो उसको आप बोलोगे variable डिक्लेरेशन। आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, फर्स्ट लाइन में variable डिक्लेरेशन कर रहे हो और सेकंड स्टेटमेंट में आप variable को एग्जीक्यूट करवा रहे हो विंडो डॉट अलर्ट के माध्यम से। ठीक है, ये दूसरी आपकी स्टेटमेंट भी सीधा सीधा एग्जीक्यूट करेगी और ये साथ ही आपका variable भी। ठीक है, जब ये दोनों एक साथ यहाँ पे एग्जीक्यूट कर जाएगा तब जा कर के जो यहाँ पे आपका डेटा है इसमें स्टोर, ये यहाँ से भी खाली हो जाएगा और ये वाला डेटा भी यहाँ से खाली हो जाएगा। ठीक है, सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि variable का यूज़ कैसे करते हैं और किस लिए किया जाता है। तो अभी आप क्या करो, पहले इतने की प्रैक्टिस करो, फिर इसके बाद इसके आगे की वीडियोस आप देखिएगा। ठीक है, तो पहले इस variable कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से समझ लो, पढ़ लो। ठीक है, और अगर कोई ऐसी बात जो variable में आपको समझ में ना आई हो तो आप हमें कॉल करो, हम आपको और अच्छे से इसे समझाने की कोशिश करेंगे। Okay, so thanks for watching our video, have a nice day.